जून मन्थ चल रहा है पेड़ों पर कच्छे आम लगे हैं पच्छे आम को देखकर मूँ में पानी आ रहा है तो आईए फ्रेंड्स कुछ ऐसा बनाते हैं कि मूँ में पानी को कंट्रोल किया जाए हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज कर मैंगो का सीजन चल रहा है तो मैंने ये एक किलो के क्रीब कच्छे आम ले लिये हैं इनको धो कर मैंने अच्छे से पोंच कर धूप में सुखा लिया ह है आदे घंटे के लिए ये मीडियम साइज के आम है तो चलिए बनाते हैं इसका आम पापड़ पहले इसको छील लेते हैं मैंने सारे आम चील लिए अभी इसका पलप निकाल लेते हैं लंबे स्लाइस में आप कैसे भी लंबा चोटा कैसे भी काटो इसकी गुटल को तोटल यालग कर देंगे पच्चे आम है ये फ्रेंड्स कच्चे आम पापड़ बना रहे हैं हम दो इसका तोटली अलग कर देंगे गुटली को गुटली से पूरा पलप निकाल दिया है ऐसे इस तरह हम सारे आम को काट लेते हैं तो यह मैंने आम को मोटा मोटा काट लिया है यह दिखिए अब इसको करते हैं बॉइल यह मैंने गैस पर पतीला चड़ा लिया इसमें पानी डाल देंगे इतना पानी एक कप और आधा कप और अभी इसमें यह सारे मैंगो डाल देंगे अब प्यास कर देंगे आउन अब इसे 15-20 मिनिट तक अबा लिया है यह देखिए बिलकुल नर्म हो चुकते हैं यह देखिए चमच बंदवाने से पल्प बिलकुल सॉफ्ट हो चुका है मुझे इसे उबालने में 15-20 मिनिट लगे बीच में चेक किया था 10 मिनिट में तो हुआ नहीं था और आँच मैंने स्टार्टिंग में फुल रखी उसके बाद मैंने मीडियम कर दी थी और थोड़ी देर में लो कर दी थी ताकि यह कच्चे आम है इसलिए इने पकने में लो ही आँच चाहिए तो अभी इनको ठंडा होने देते हैं मैंगो पल्प ठंडा हो चुका है आईए जालते हैं मिक्सर जार में तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया सारे पल्प को अभी इसी पतीले में डाल देंगे जिसमें हमने बॉयल करे थे आए सारे पल्प को इसी में डाल देंगेう सारे मैंने सारा पल्प निकाल दिया जाहर अगि आपको लगए कि ज justement फीर ने थोड़ा पानी पॉर्प निकाले फिर इसमें डाल सकते हैं और अभी मिलाएंगे इसमें ये 1500 ग्राम चिन्नी है इसको इसमें मिला देंगे और ये आधा छोटा चमच काली मेरच और आधा चमच जीरा और आधा चमच लाग मिरच आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो और इसमें एक चमच में डालने वाली हूँ सेंधा नमक आप चाहें तो काला नमक भी डाल सकते हो और इन सब को अच्छी तरह मिला लेंगे पापी चीनी इसमें अच्छी से गजाए अभी गैस को करते हैं और अब और थोड़ी देर चलाते हुए पकाएंगे इसे चलाते रहें तो मैंने इसे स्लो आज में पांच मिनट के लिए पकाया है तो देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं और इन्स किये पूरी तरह पक चुका है हाँ अभी गैस को कर देते हैं बंद और इसे घंडा होने देते हैं तो फ्रैंट्स मेंगो फॉल्प ड्री लेली है इसमें और युद्ट से घी डालके इसे ग्रीस कर लिया है अभी इसको इसमें डाल जिकते हैं अब बाल अपने हिसाफ से आप मूटा पतला बना सकते हो मैं इसी पतला ही बना रही हूँ कि जल्दी सूख जाता है तो मैंने इस पल्प को पूरी तरह ट्रे में फैला लिया है अभी इसको मैं पंखे के नीचे सूखने के लिए रखूंगी और कल सुख है अगर धूप होगी अच्छी तो हवा नहीं होनी चाहिए क्यूंकि इसमें धूल मिट्टी पड़ सकती है तो कल इसको मैं धूप में रखूंगी तो मिलते ने दो दिन के बाद तो दो दिन के बाद ये पूरा पक चुका है मैंने इसे धूप में ही सुखाया था क्यूंकि हमारे यहां धूप अच्छी निकलती है तो देखिए फोईल पेपर से इसे आसानी से निकाला जा सकता है धीरे धीरे प्रेस करके मैं इसे पूरा निकाल दूँगी मैंने इसे पूरा निकाल दिया लड़ो दूरा जासना जासना अब देखिया अराम से निकल जाता है अब इसका एक पीस और काट लेते हैं लंगे वाला कर दो कर दो अब इसको इसको प्रक देंगे ऐसे ही सारे पीसिस काटके रखते हैं अभी सर्म करते हैं तो लीजिये फ्रेंड्स चट पटे खटे मीठे आम पापड खाने के लिए तयार हैं काटते समय थोड़ा अपना ख्याल रखिए जलद बाजी ना करें तो खाईए अपने बच्चों और परिवार के साथ शेयर कीजिए और अपने अनुभव उमा नेचर ब्यूटी चैनल में कोमेंट करके शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाइ बाइ थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो